Narendra Modi, ये नाम देश में जितना पॉपुलर है उतना ही कंट्रोवर्शियल है। कुछ लोग इन्हें डिक्टेटर कह के पुकारते हैं।
modi अगर फिर से आए तो नए चुनाव होंगे और डिक्टेटरशिप आएगी।
कुछ लोगों को लगता है कि ये बेस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं।
modi हीरो है।
और कुछ लोग तो लिटरली इन्हें भगवान मानने लगे।
मेरे विचार से राम का अवतार है इनका।
इनकी सरकार कैसी रही है इस पर किसी और video में बात करेंगे, लेकिन आज के इस video में मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं pm modi के बारे में। आज तक इनके ऊपर जितनी भी कंट्रोवर्सीज हुई,
For the first time in the history of independent India, a sitting chief minister, Narendra Modi, has been questioned on the role of his government in mass murders in connection with the post-Godhra riots in Gujarat.
जितने भी एक्यूजेशंस लगे हैं,
भारत के इतिहास में सबसे भ्रष्ट प्रधानमंत्री अगर कोई हुआ है,
और जितनी भी तारीफ हुई है,
most loved one of all around the world,
हर एक चीज को ध्यान से देख के पॉजिटिव और नेगेटिव एकदम ऑनेस्टी के साथ आपके सामने रखूंगा। ये video pm modi के ऊपर आज तक का सबसे अनबायस्ड video होने वाला है। चाहे आप pm modi के सपोर्टर हैं या इनके सबसे बड़े क्रिटिक हैं, आपको इस video में बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें पता चलेंगी।
पूरे देश में आग लगने जा रही है।
क्या हमारे देश के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे हैं?
मैंने कॉलेज वाले को देखा नहीं है।
Uh, he is the prime minister who's perhaps been scrutinized the most.
He's not given a single press conference. How has he been scrutinized?
He is the most popular world leader for a reason.
Match fixing कामयाब हो गई, हमारा संविधान खत्म हो जाएगा।
हमको modi चाहिए, हम उनके पर दिल दे बैठे हैं।
सबसे पहले देखते हैं कि लोग pm modi को एज अ पर्सन कैसे देखते हैं। pm modi की पर्सनल इमेज एक हम्बल बैकग्राउंड से आने वाले और ग्राउंड से जुड़े हुए लीडर की बन चुकी है। चाय बेचने से लेकर पीएम की कुर्सी तक का सफर वाली जो कहानी है, लोग इससे बहुत रिलेट करते हैं। इतना करते हैं कि 2014 के इलेक्शन में तो चाय पे चर्चा को इलेक्शन कैंपेन में तक यूज कर लिया था इन्होंने। किसी भी पॉलिटिशियन को देख लो, अगर पर्सनल लेवल पर कोई करप्शन करता है तो अपनी फैमिली के लिए करता है। अब करप्शन चाहे वो ना भी करे, लेकिन अगर कोई एमएलए भी बन जाता है ना, तो सबसे पहले अपनी फैमिली को सेटल करवा देता है। मामा, चाचा, ताऊ, बुआ, सबके बच्चे कहीं ना कहीं जॉब पकड़ लेते हैं। और ऐसे पॉलिटिशियन आपको एसपी, बीएसपी, कांग्रेस, आरजेडी हर पार्टी में मिल जाएंगे। खुद बीजेपी के अंदर नेपोटिज्म करने वाले बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। लेकिन pm modi के साथ इससे उल्टा है। उनका अपना परिवार आज भी वैसे ही नॉर्मल और मिडिल क्लास जिंदगी जी रहा है। कोई फिटर की जॉब से रिटायर हुआ है, कोई दुकान चला रहा है और कोई नॉर्मल सी सरकारी नौकरी कर रहा है। ना इनके पास लग्जरी विला बने हुए हैं और ना ही ये चार्टर प्लेन में घूम रहे हैं। इसीलिए जब pm modi बोलते हैं कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, तो जो इनके कोर सपोर्टर है वो ये कहते हुए दिख जाते हैं कि देखो कितनी सही बात है, अगर modi जी करप्ट होते तो सबसे पहले अपने फैमिली को कहीं ना कहीं सेट करवा चुके होते। pm modi का करियर एक आरएसएस स्वयं सेवक की तरह शुरू हुआ था। उसके बाद इमरजेंसी, रथ यात्रा, लाल चौक पे तिरंगा, ऐसे बहुत सारी मूवमेंट जो बीजेपी ने करी, उनको इन्होंने as a normal party worker की तरह ज्वाइन किया था। तब ना तो कहीं बीजेपी पावर में थी और ना ही इनको कोई मिनिस्टर की कुर्सी मिलने वाली थी।
लाल चौक में पोस्टर्स लगाए, दीवारों पे लिखा है, जिसने अपनी मां का दूध पिया हो वो श्रीनगर के लाल चौक में आए, आकर के भारत का तिरंगा झंडा फहराए, और अगर वो जिंदा वापस जाएगा तो आतंकवादी उसे इनाम देंगे। आतंकवादी कान खोल करके सुन ले, 26 जनवरी को परसों, अब चंद घंटे बाकी हैं, लाल चौक में फैसला हो जाएगा किसने अपनी मां का दूध पिया।
और ये जो इतने कई डेकेड्स का एक्सपीरियंस ग्राउंड पे था, उससे pm modi को एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल मिल गया और वो था इनकी स्पीचेस।
गुरुद्वारों में जाना, सेवा में समय देना, लंगर पाना, सिख परिवारों के घरों पर रहना, ये मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा स्वाभाविक हिस्सा रहा है।
इनकी स्पीच में आप एक दो बातें नोटिस करोगे। स्पीचेस जहां की भी हो वहां पर अपनी ऑडियंस के हिसाब से वो उसको रिलेटेबल बनाते हुए दिख जाते हैं। किसी भी स्टेट में जाएंगे सबसे पहले कहेंगे अरे यहां से तो मेरा बड़ा पुराना कनेक्शन है,
Do you remember your first ever visit to Tamil Nadu?
वैसे करीब पांच दशक से मेरा तमिलनाडु आना जाना रहा है।
या फिर अलग-अलग रिलीजियस गैदरिंग में उनको एकदम रिलेटेबल रिलीजियस से जुड़ी हुई बात करते हुए आप सुन लोगे।
का न मुझे किसी ने भेजा है, न मैं यहाँ आया हूं, मुझे तो मां गंगा ने बुलाया है।
इसके अलावा स्पीचेस में बड़े सिंपल वर्ड और छोटे सेंटेंसेस आपको दिखेंगे। ये एक ट्रिक खेली जा रही है। ये ट्रिक दुनिया के सारे ओरेटर खेलते हैं। डोनाल्ड ट्रंप भी यूएसए के अंदर इसी ट्रिक को फॉलो करके इतने ज्यादा पॉपुलर हो चुके हैं। इसके अलावा कोई भी इंसान सक्सेसफुल होने के बाद किस तरह लोगों के साथ उठता बैठता है, उससे उसकी पर्सनल इमेज वैसी बन जाती है। अब एक सिंपल सी चीज आप नोटिस करना, 2008-9 में जो पद्म अवार्ड मिलते थे वो किसे मिल रहे थे? राजदीप सरदेसाई, विनोद दुआ, बरखा दत्त। और अब जाके देख लो, ज्यादातर ऐसे लोगों के नाम आपको दिखेंगे जो शायद आपने कभी सुने भी ना हो, जिनका कोई भी बैकअप नहीं है, जो ज्यादा फेमस नहीं है, ना किसी एलीट क्लास से आ रहे हैं, उनको ये अवार्ड अब दिए जा रहे हैं। इसमें ऐसे भी लोग शामिल हैं जिनके पास इस अवार्ड को रिसीव करने के लिए दिल्ली आने तक के पैसे नहीं अवेलेबल थे। कभी भी पहले कोई इंपॉर्टेंट जब बिल्डिंग बनती थी तो उसको बनाने वाले मजदूरों को कोई जानता तक नहीं था, लेकिन आज क्या होता है, देश के पीएम उनके साथ लंच करते हैं और कभी-कभी जमीन पे बैठ के फोटो तक खिंचवाते हैं। 2019 में pm modi ने स्वच्छता अभियान पर बोलते हुए एक बड़ी बात कह दी थी कि सेलिब्रिटीज तो बस इसके फेस बने हुए हैं, जो असली लोग इसे आगे बढ़ा रहे हैं वो देश के सफाई कर्मचारी हैं। जब राम मंदिर बना तो pm modi इसको बनाने वाले लेबरर्स पर फूल बरसा रहे थे। और ये सब देखने में शायद आपको ऐसी लगे कि बहुत नोटिसेबल बात नहीं है, लेकिन ओवरऑल ऐसे छोटे-छोटे स्टेप्स की वजह से pm modi की जो पर्सनल इमेज बनती है वो एक हम्बल बैकग्राउंड से आने वाले और ग्राउंड से जुड़े हुए लीडर की बन जाती है। इस इमेज का pm modi को फायदा भी खूब होता है। पहले की सरकार होती थी एलीट, सारा काम आता था ऑर्डर बेसिस पे, आज से ये चीज बैन, कल से इस चीज का रूल और आप सबको फॉलो करना है। अब प्रॉब्लम इस अप्रोच में यह है कि लोगों को लगती बड़ी एलिटिस्ट अप्रोच। आदमी छूटता ही बोलता है कि भैया मैं तो नहीं कर रहा फॉलो। आप किसी दिन को भी ड्राई डे डिक्लेयर कर दो, बंदा जाएगा एक दिन पहले दारू लेके आएगा और ये कहेगा कि पीऊंगा तो अब इसी दिन पीऊंगा। लेकिन pm modi ने यहां पर एक अलग अप्रोच फॉलो करी है। अपने देश का आदमी थोड़ा इमोशनल भी है, किसी भी चीज को इवेंट बना दो, प्यार से शामिल करने बोल दो, वो बंदा खुद करेगा, चार और लोगों से करवाएगा, क्योंकि ये अप्रोच एलिटिस्ट नहीं लगती। ऐसा लगता है कि सरकार पावरफुल होने के बावजूद भी आपसे रिक्वेस्ट कर रही है। pm modi ने इसी सेंटिमेंट को पकड़ा और बड़े अच्छे से यूज करा। 2016 में गिव इट अप कैंपेन चलाई, एक करोड़ से ज्यादा लोगों ने हंसते हंसते सिलेंडर के ऊपर अपनी सब्सिडी छोड़ दी। जब डिमोनेटाइजेशन हुआ, ऐसी सिचुएशन आ गई कि लोग कह रहे थे कि यार इसका फायदा तो कोई दिख नहीं रहा है, लंबी लंबी लाइनों में लगना पड़ रहा है,
पैसे मिल नहीं रहे हैं तो आम जनता को तो परेशानी हुई है। अब कब बहुत ही परेशानी है। जो हाल है उसको झेल, झेलना तो पड़ेगा ही।
लेकिन फिर भी लोग लाइनों में लग रहे थे और pm modi की जो Critics हैं उनसे लड़ भी रहे थे। और ऐसे एक नहीं हजारों एग्जाम्पल आपको गिनवा सकता हूं। कोविड पेंडेमिक के टाइम पर लोगों ने छत पे जाकर ताली बजाई, थाली बजाई, दिए जलाए।
ये वायरस वर्सेस गवर्नमेंट नहीं है, ये लाइफ वर्सेस वायरस की लड़ाई। मैं खुद सारे प्रोटोकॉल पब्लिकली फॉलो करने लगा। फिर मैंने कहा भाई ताली बजाओ, थाली बजाओ, दिया जलाओ।
सौ करोड़ से ज्यादा लोगों ने वैक्सीन बड़ी खुशी-खुशी जाके लगवा ली। ये कोई मजाक का काम नहीं है। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में जाके पता करो कितने लोग आज तक कहते हैं हम नहीं लगवाएंगे। फिर ऐसे ही सेल्फी विद डॉटर, हर घर तिरंगा, लक्षद्वीप बॉयकॉट, ये जो सारी छोटी-छोटी चीजों को इवेंट बनाने का जो ट्रेंड है वो एकदम नया शुरू हुआ है और पहले ऐसा कुछ हो सकता है ये इमेजिन करना भी मुश्किल था। अगर सोशल मीडिया की लैंग्वेज में कहा जाए तो pm modi देश में इस टाइम पर सबसे बड़े इन्फ्लुएंसर हैं और इस बात में कहीं से कहीं तक भी कोई डाउट नहीं है। और ये इन्फ्लुएंस सिर्फ देश चलाने में नहीं बल्कि अपनी टीम बनाने में भी काम आता है। एक बार ध्यान से देखो, pm modi थोड़ी देश चला रहे हैं, देश चला रही है उनकी टीम। लेकिन ये टीम बनी कैसे? दो चार एग्जांपल देता हूं, आप खुद समझ जाओगे। एक आदमी का किस्सा है, 2003 से 2011 तक इन्होंने यूएन के लिए काम करा, जिनेवा जाने वाले थे, इसकी बात चल रही थी। फिर इन्होंने कहीं से एक पेपर लिख दिया, गुजरात गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर रहे थे कि अरे मेल न्यूट्रिशन में तो उनका नंबर बड़ा खराब आता है। उस टाइम पर modi जी वहां के सीएम थे। इस आदमी का नाम था प्रशांत किशोर। जनरली सीएम लोग अपने स्टेट की बुराई सुन के क्रिटिसिज्म करने वाले पे ही अटैक कर देते हैं, हो सकता है जेल में डाल दें। लेकिन सीएम modi ने इनको सीधा सीधा जॉब ऑफर कर दिया, बोले कि आ जाओ गुजरात, मेल न्यूट्रिशन पे काम करके दिखा दो। इसके बाद प्रशांत किशोर ने 2014 तक लगातार pm modi के साथ पर्सनली काम करा। 2014 की इलेक्शन स्ट्रेटजी में भी शामिल रहे। एक और आदमी है, आईआईटी कानपुर से इंजीनियर थे, ये व्हार्टन से एमबीए करके आए हैं और जो आजकल रेलवे में अनाउंसमेंट होता है उसका सिस्टम भी इन्होंने ही डिजाइन करा था। इनको आईएएस ऑफिसर की जॉब से लाकर pm modi ने रेल मिनिस्टर बना दिया।
पहली बार साउंड को मल्टीमीडिया डेटाबेस के अंदर डाला था। ये जो रेलवे का अनाउंसमेंट सिस्टम है, तब आईआईटी कानपुर से मेरे प्रोजेक्ट का बाय प्रोडक्ट था।
जी जी।
इसके अलावा फॉरेन सर्विसेज में भारत के लिए चुपचाप काम करने वाले एस जयशंकर, जो 2019 में टाटा सन्स के लिए काम कर रहे थे, इनको भी मीटिंग के लिए एक फोन गया और pm modi से इन्हें डायरेक्टली फॉरेन मिनिस्टर बनने का ऑफर मिल गया।
क्या कहा आपसे प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जब मिलने के लिए बुलाया?
कहा कि he had thought about my joining the team.
ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हैं। pm modi की टीम में अजीत डोभाल से लेकर जहां नितिन गडकरी जैसे लोगों की एक लंबी लिस्ट है जो अपने अपने एरिया में सबसे बेस्ट काम कर रहे हैं। और ये लोग तो ऐसे हैं कि ऑपोजिशन वाले भी pm modi से भले डिसएग्री कर जाएं, लेकिन कहते हैं यार ये जो इनकी टीम के बंदे हैं ना, ये बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। और ये दिखाता है कि pm modi की सक्सेस कहीं ना कहीं उनकी टीम बिल्डिंग जो एबिलिटी है उसका एक डायरेक्ट रिजल्ट है। टीम बिल्डिंग के साथ साथ टेक अडॉप्शन में भी pm modi ने बड़े बड़े एग्जाम्पल सेट करे। प्रशांत किशोर की बात अभी मैंने करी, ये शायद पहली बार था कि भारत के इलेक्शन में किसी लीडर ने ऑर्गेनाइज तरीके से एक इलेक्शन स्ट्रेटेजिस्ट को यूज किया था। इसी इलेक्शन में थ्री डी रैली से लेकर सोशल मीडिया का सबसे ज्यादा एक्सटेंसिव जो यूज था वो भी pm modi ने ही किया था। बाकी जो लीडर्स हैं उनको ये टेक्नोलॉजी शुरू करने में चार से पांच साल का टाइम लग गया था। पीएम बनने के बाद भी गवर्नेंस में टेक अडॉप्शन की स्पीड बहुत तेजी से बढ़ी है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से लेकर जो ज्यादातर गवर्नमेंट सर्विसेज आजकल हैं वो ऑनलाइन हो गई हैं, जो 2014 के पहले तो सोचना भी इंपॉसिबल था। और टेक अडॉप्शन का जो काम है वो pm modi ने 1996 में शुरू कर दिया था, जब वो बीजेपी के अंदर एक एग्जीक्यूटिव पोजीशन में थे और हरियाणा के फॉर्मर सीएम मनोहर लाल खट्टर के साथ हरियाणा में ही रहते थे। तब वहां के बीजेपी ऑफिस में सबसे पहली बार कंप्यूटर्स भी pm modi ने ही रखवाए थे।
हमारा एक ऑफिस में काम करता है लड़का दीपक, तो दीपक जाओ, वो गाड़ी में पिछली डिग्गी खोल के उसमें तीन डिब्बे हैं, वो डिब्बे निकलवा के लाओ, इनको खोलो। खुलवा दिए। तो मुझे पूछा कि मालूम है ये क्या है? तो उस समय वो टीवी का बक्सा होता था, मैंने कहा छोटा टीवी का वो लग रहा है मुझे। तो कहने लगे टीवी नहीं है, ये कंप्यूटर है।
अब ये तो सारी वो अच्छी अच्छी बातें थी जो pm modi का कोई भी सपोर्टर आपको बता सकता है, लेकिन open letter का video है, यहाँ पर जरा दूसरे साइड की बातें भी हम सुन लेते हैं। जो लोग pm modi को एज ए पर्सन पसंद नहीं करते वो कुछ तीन चार पॉइंट गिनाते हैं। उनमें से जो सबसे पॉपुलर पॉइंट है वो है pm modi की डिग्री। बात है 2016 की। पहली बार pm modi की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के ऊपर कंट्रोवर्सी हुई थी। इसके बाद से ये टॉपिक कहीं ना कहीं सोशल मीडिया में आता ही रहता है। जब ये कंट्रोवर्सी बढ़ी तो अमित शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक डिग्री दिखाई।
मैं इस प्रेस वार्ता के माध्यम से आप सबके सामने प्रधानमंत्री जी की बीए की और एमए की दोनों डिग्रियां सार्वजनिक करना चाहता हूं।
गुजरात यूनिवर्सिटी ने भी एक स्टेटमेंट दिया कि pm modi ने 62.3% के साथ में मास्टर्स यहां से पास किया था और इनका सब्जेक्ट था एंटायर पॉलिटिकल साइंस। उस टाइम पर भी ये कंट्रोवर्सी हुई कि भैया एंटायर पॉलिटिकल साइंस नाम का तो कोई सब्जेक्ट ही नहीं होता है, इसमें किसी और ने डिग्री नहीं करी आज तक, तो pm modi ने कैसे कर ली। जो इनके Critics हैं वो pm modi का वो इंटरव्यू भी उठा लाए और पूछने लगे कि ये तो कह रहे थे कि स्कूल के बाद इन्होंने कोई पढ़ाई नहीं करी है, कॉलेज का तो कभी मुंह नहीं देखा है, इन्होंने कैसे मास्टर्स की डिग्री कर ली।
पर आपको कोई फॉर्मल ट्रेनिंग तो नहीं है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की, डिग्री से रिलेटेड।
नो नो, मैंने कहा, मैंने कॉलेज वॉलेज कुछ देखा नहीं है।
pm modi ये भी बहुत बार बोलते हुए दिखते हैं कि 17 साल की उम्र में उन्होंने घर छोड़ दिया था, फिर वो सालों तक हिमालय की तपस्या करने चले गए थे। तो फिर ये वाली डिग्री उन्होंने एग्जैक्टली की कब? एक जर्नलिस्ट है जिन्होंने लास्ट ईयर एक इंटरव्यू में कहा था कि 1981 में जब वो pm modi से मिली तब वो एमए कर रहे थे।
तो मैं modi को 81 में मिली फर्स्ट टाइम, जब वो एमए कर रहे थे पार्ट 2।
और उनके मेंटर थे, जो मेरे भी मेंटर थे, प्रोफेसर प्रवीण शेठ।
और जो 1983 की जो डिग्री दिखाई जाती है उसमें भी बहुत सारे क्लेम हुए थे। पहले एक आ गया कि ये तब तो प्रिंटेड डिग्री नहीं मिलती थी, हाथ से लिख के मिलती थी। इसमें जो फॉन्ट है वो तो 83 के बाद रिलीज हुआ, ये वाला फॉन्ट कैसे यूज हो रहा है। इस डिग्री में जिनके साइन है वो तो 1981 में रिटायर हो गए। लेकिन ये वाला जो क्लेम है ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का है, क्योंकि फैक्टली ने पूरे डिटेल आर्टिकल में इस चीज को डीबंक किया है कि जितने क्लेम है ये सारे फर्जी थे। लेकिन वो भी उस आर्टिकल के एंड में लिख गए कि वो पर्सनली इस चीज को वेरीफाई नहीं कर पाए कि ये डिग्री असली है या नकली है। तो डिग्री वाली जितनी भी बातें थी, जितने भी सारे क्लेम थे, वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। लेकिन जो बाकी नेगेटिव पॉइंट हैं वो भी बड़े काम के हैं। लोग बोलते हैं कि अगर pm modi इतने ही ओपन माइंडेड हैं तो पिछले 10 सालों में उन्होंने एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं करी। जब इलेक्शन आते हैं तो pm modi news चैनल और सेलिब्रिटीज के साथ तो खूब इंटरव्यू करते हैं। वहां पे इनसे पूछा जाता है कि आप आम कैसे खाते हैं,
क्या हमारे प्रधानमंत्री आम खाते हैं? ये अभी उसका क्वेश्चन है कि आम खाते हैं, और अगर खाते हैं तो क्या काट के खाते हैं या ऐसे गुठली के साथ खाते हैं?
आप थकते क्यों नहीं हैं,
मैं भी कई बार ऐसा होता है थक जाती हूँ और मैं ये कहती हूँ कि बहुत थकान होगी, अभी नहीं होगा। सच बताइए, why don't you get tired? आप थकते क्यों नहीं हैं?
आप अपने पास बटुआ रखते हैं क्या?
आप अपनी जेब में पर्स रखते हैं क्या? हम्म? पर्स रखते हैं क्या? बटुआ जिसके अंदर पैसे होते हैं।
pm modi one way communication खूब करते हैं, अपनी मन की बात चला देते हैं, स्पीचेस दे देते हैं। लेकिन जो टू वे कम्युनिकेशन है, जहां पर डायरेक्टली टफ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वो इनका एक वीक पॉइंट लगता है।
मेरा सवाल प्रधानमंत्री जी आपके लिए है, आपकी इजाजत से।
हम तो डिसिप्लिन सोल्जर है, अध्यक्ष हमारे लिए सब कुछ होते हैं।
इससे पहले भी जब pm modi से किसी ने भी टफ क्वेश्चन पूछे, हर उस इंटरव्यू में pm modi बहुत अनकंफर्टेबल होते हुए दिख जाते हैं। एक दो इंटरव्यू तो ये छोड़ के चले गए थे।
I'll have to rest. For water. Yeah. दोस्ती बनी रहे, अपनी दोस्ती बनी रहे।
मुझे भी ऐसा लगता है कि pm modi को अपने सबसे बड़े Critics को डायरेक्टली क्वेश्चनिंग करने का पूरा मौका देना चाहिए। सारे क्रिटिकल जो news चैनल और जो वेब पोर्टल है उनके साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने में क्या प्रॉब्लम है? रवीश कुमार और राजदीप सरदेसाई जैसे जर्नलिस्ट के साथ एक बार बैठ के इंटरव्यू देने में क्या ही प्रॉब्लम है? अरे ये सब करने से देश की जनता को एक ट्रांसपेरेंट पर्सपेक्टिव तो मिलेगा, कुछ जो टफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके थोड़े बहुत एक्सप्लेनेशन मिल जाएंगे। pm modi पर क्रोनी कैपिटलिज्म का भी एक एलिगेशन लोग बड़ी स्ट्रांगली लगाते हैं। वो ये कहते हैं कि भैया देखो, इनकी फैमिली में तो इन्होंने किसी को सेटल नहीं करा, लेकिन देश के अंदर कुछ स्पेसिफिक बिजनेसमैन है उनको इन्होंने फायदा जरूर पहुंचाया है।
ये देखिए, ये देखिए रिश्ता, ये देख लीजिए।
पिछले 10 सालों में मुकेश अंबानी जी की वेल्थ 350% से बढ़ी है। ये दुनिया भर में रिचेस्ट पर्सन की लिस्ट में 41 पे थे, अब 11th पे पहुंच चुके हैं। सेम पीरियड में गौतम अडानी की वेल्थ 1200% से बढ़ी है। ये भी रिचेस्ट की लिस्ट में पहले 400 से ज्यादा नंबर पे थे, फिर ये थर्ड पे पहुंच गए। वो तो हिंडनबर्ग रिपोर्ट आ गई तो ये थोड़ा नीचे खिसक गए, लेकिन अभी भी 16वें नंबर पे आते हैं। अब इस वेल्थ राइज का मतलब ये डायरेक्टली नहीं है कि pm modi ने अपनी जेब से पैसा निकाल के उनको दे दिया है, लेकिन जो इनकी क्रिटिक है वो क्लेम करते हैं कि जो सरकारी प्रोजेक्ट है उसमें ज्यादातर जो अलॉटमेंट है वो अंबानी और अडानी की कंपनीज को ही मिल रहा है और उसी वजह से इनका बिजनेस बढ़ रहा है। अब ये प्रोजेक्ट सारे इनको ही क्यों मिल रहे हैं, इसके पीछे सरकार कहती है कि भैया हम तो टेंडर निकालते हैं, जो भी बिड करता है उसको प्रोजेक्ट मिल जाते हैं। लेकिन Critics कहते हैं कि यहां पर pm modi से इनकी क्लोजनेस है और यहां पर एक दोस्ती निभाई जा रही है। तो ये तो बात हो गई pm modi as a person की। अब देखते हैं उनकी लीडरशिप को लेकर जो सबसे बड़ा सवाल आता है, क्या pm modi डिवाइसिव लीडर है? 2019 के इलेक्शन से जस्ट पहले टाइम मैगजीन वाला कवर आप सबको याद है, जिसमें pm modi को डिवाइडर इन चीफ बताया गया था। लेकिन इलेक्शन के जस्ट बाद सेम मैगजीन ने यह भी क्लेम किया था कि pm modi ने तो पूरे भारत को यूनाइट कर दिया है। लेकिन ये वाली बात कहीं दब गई, सारे लोगों ने आपको बताई नहीं। तो इसीलिए जरा दोनों साइड के क्लेम्स को एक बार अच्छे से एनालाइज करने की जरूरत है। सबसे पहले बात करते हैं उस साइड के बारे में जो थोड़ा कम नोटिस में आती है। जनरल परसेप्शन में ये बात है कि pm modi की सारी पॉलिसीज मुस्लिम्स के अगेंस्ट रहती हैं, लेकिन फिर भी मुस्लिम विमेन के बीच में इनकी पॉपुलैरिटी देखो तो वो बढ़ती जा रही है। और इसका सबसे बड़ा रीजन है कि तीन बार तलाक बोल के जो मर्द अपना निकाह को खत्म कर रहे थे, pm modi की गवर्नमेंट ने उसको क्रिमिनलाइज कर दिया। और इस बिल को पास करने की वजह से मुस्लिम विमेन बीजेपी को ओपनली सपोर्ट करने लगी।
24 घंटे पहले ठीक इसी वक्त पर तीन तलाक बिल राज्यसभा से पास हुआ था और तब से लेकर अब तक लगातार मुस्लिम महिलाएं जश्न मना रही हैं, प्रधानमंत्री मोदी का शुक्रिया अदा कर रही हैं।
इसके अलावा pm modi की जो माइनॉरिटी के सोशल वेलफेयर की जो स्कीम्स चलती हैं, भैया इससे चिढ़ के तो कट्टर बीजेपी सपोर्टर भी ये कहने लगे थे कि pm modi मौलाना मोदी हैं। ये आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन इकोनॉमी एडवाइजरी काउंसिल की स्टडी में पता चला कि सोशल वेलफेयर स्कीम्स में जो सबसे ज्यादा फायदा है अगर वो किसी एक कम्युनिटी को जा रहा है तो मुस्लिम समाज ही है। इसके अलावा किसान सम्मान निधि, हाउसिंग स्कीम और उज्ज्वला स्कीम में ऑलमोस्ट वन थर्ड जो बेनिफिशियरीज हैं वो सारे माइनॉरिटीज से ही आते हैं। अगला डेटा थोड़ा और शॉकिंग हो सकता है, लेकिन यूपीए के कंपैरिजन में मुस्लिम्स को मोदी गवर्नमेंट के अंदर ज्यादा स्कॉलरशिप्स भी मिली हैं और स्पेशली जो मुस्लिम विमेन है वो इनके सपोर्ट में मोदी भाईजान जैसी कैंपेन करती हुई नजर आती है। भारत के बाहर भी मुस्लिम वर्ल्ड में अगर आप देखो तो pm modi की इमेज बहुत पॉजिटिव है। दुनिया भर की जितनी बड़ी बड़ी मुस्लिम कंट्रीज हैं, UAE, Bahrain, Saudi Arabia, Egypt, Maldives, Afghanistan, हर एक कंट्री ने अपने top civilian award pm modi को दिए हैं। तो दुनिया भर के मुस्लिम नेशन किसी एंटी मुस्लिम लीडर को ये अवार्ड क्यों देंगे भाई? वो पागल थोड़ी हो गए हैं सारे के सारे। लेकिन इसके बावजूद काफी सारे लोग ऐसा ये स्ट्रांगली मानते हैं कि pm modi एक डिवाइसिव और एंटी माइनॉरिटी लीडर है। तो इनके भी जो सारे आर्ग्यूमेंट है उसको एक एक करके देख लेते हैं। सबसे जो स्ट्रॉन्गेस्ट आर्ग्यूमेंट है वहां से शुरू करते हैं। कहते हैं 2002 का जो गोधरा रायट हुआ था, जिस रायट में 1000 से ज्यादा मुस्लिम्स की जान गई थी, इसके लिए बहुत सारे लोग pm modi को जिम्मेदार ठहराते हैं क्योंकि उस टाइम पर ये वहां के चीफ मिनिस्टर थे और उस टाइम पर डिमांड हुई थी कि इनको सीएम पोस्ट छोड़ देनी चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे रायट में pm modi को क्लीन चिट दे दी। लेकिन इसके बाद भी जो पब्लिक परसेप्शन है उसमें तब से एक नैरेटिव सेट हो गया है जो आज 22 साल बाद भी लगातार चल रहा है। इस इंसिडेंट की वजह से अमेरिका ने वीजा तक देने से मना कर दिया था और जब ये पीएम बनने वाले थे उससे थोड़े टाइम पहले जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी देश में 2013 के अंदर, तो यहां पर जो सिटिंग एमपी थे वो बहुत सारे लोगों ने मिलकर एक लेटर लिखा था और अमेरिका से रिक्वेस्ट करी थी कि इनको वीजा मत देना। अब ये बात थोड़ी सी अजीब सी थी क्योंकि supreme court already clean chit दे चुका था, लेकिन हमारे सिटिंग एमपी अमेरिका में जाकर ऐसी ऐसी रिक्वेस्ट कर रहे थे। इसके अलावा जो देश में सीएए कानून आया और जो असम में एनआरसी हुई, इसको लेकर भी pm modi को लोग एंटी माइनॉरिटी बोल देते हैं। लेकिन सीएए का तो कोई कनेक्शन भारत की माइनॉरिटी से था ही नहीं, वो तो नेबरिंग कंट्रीज के रिलीजियसली परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज के लिए बनाया गया। और रही बात एनआरसी की, तो वो तो अभी तक सिर्फ असम में हुई है और वो भी तब हुई है जब एक लंबे टाइम तक वहां पर एक सुप्रीम कोर्ट केस चला और उस ऑर्डर के तहत वहां पर एनआरसी की गई है। और pm modi की एंटी माइनॉरिटी इमेज के पीछे एक और बहुत बड़ा रीजन है, वो है बीजेपी के कुछ बड़े-बड़े लीडर्स और उनके साथ जो एसोसिएटेड हिंदुत्व ग्रुप्स हैं उसके कुछ मेंबर्स। ये बहुत सारे छोटे-छोटे ग्रुप्स हैं जिनके लीडर आए दिन एंटी माइनॉरिटी स्पीचेस देते हैं और रैलीज निकालते हैं। जनरली ऐसी रैलीज अगर आप ध्यान से नोटिस करो तो हर रिलीजियस ग्रुप्स वाले निकालते हैं, किसी पे कोई बड़ा एक्शन नहीं होता, इन पे भी नहीं होता है। लेकिन क्योंकि ये लोग बीजेपी की आइडियोलॉजी से खुद को एसोसिएट करके स्टेटमेंट देते हैं, रैलियां निकालते हैं, इसीलिए डायरेक्टली pm modi और बीजेपी के साथ इनका एसोसिएशन देखा जाता है। और क्योंकि ये एंटी माइनॉरिटी बातें बोलते हैं तो लोग कहते हैं pm modi भी एंटी माइनॉरिटी है। एंटी माइनॉरिटी इमेज का एक ये भी रीजन है कि बीजेपी के जो इलेक्टेड एमपीज हैं उसमें मुस्लिम्स का जो रिप्रेजेंटेशन है वो जीरो है। लोकसभा और राज्यसभा के अंदर बीजेपी का एक भी एमपी नहीं है जो मुस्लिम हो। इसके अलावा बीजेपी के साथ ना एक परसेप्शन की चीज है, बड़े ध्यान से सुनना, बहुत इंटरेस्टिंग बात है। बीजेपी का जो भी करंट लीडर होता है उसको लोग एंटी माइनॉरिटी बोलना शुरू कर देते हैं, हार्ड लाइनर बोलना शुरू कर देते हैं। जब तक अटल जी पावर में थे उनकी पर्सनल लाइफ से लेकर उनके थॉट प्रोसेस को एकदम रेडिकल बताया जाता था। जैसे वो पावर से गए सबने बोलना शुरू कर दिया कि अरे ये तो एकदम संत आदमी थे, लेकिन जो एल के आडवाणी है ये बड़े रेडिकल हैं। जैसे ही आडवाणी जी थोड़ा कम पॉपुलर हुए तो अब उनको सब लोग एक बड़ा शांत लीडर वाली इमेज की तरह दिखाते हैं और कहते हैं pm modi ये बहुत ज्यादा रेडिकल है। जैसे ही pm modi पावर से जाएंगे और इनकी जगह अगर लेट से योगी आदित्यनाथ आ गए तो सब बोलने शुरू कर देंगे कि pm modi तो बहुत बड़े इंटरनेशनल लीडर थे, लेकिन जो योगी आदित्यनाथ हैं ये तो बड़े रेडिकल हैं। ये एक तरह से बीजेपी लीडर्स के साथ परसेप्शन साइकिल चलती है। आप बताना क्या आपने भी इस चीज को नोटिस किया है। अब थोड़ा देख लेते हैं कि pm modi as a administrator कैसे हैं। एक सेकंड के लिए आप ये भूल जाओ कि ये वीडियो pm modi के बारे में, और एकदम सच सच बताओ आज से 20 साल पहले भारत के बारे में आपका क्या परसेप्शन था? क्या ये स्टेटमेंट कॉमन नहीं था कि भारत का तो भैया कुछ नहीं हो सकता? अरे खुद देश के फाइनेंस मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में कह दिया था कि ऑनलाइन पेमेंट, वो भी भारत में, अरे सब्जी बेचने वाले ये सब काम करेंगे क्या? अब हम बस इमेजिन करते थे कि यार यूएस में, यूरोप में कितनी तेज नेट चलता होगा यार, हमारे यहाँ कभी ऐसा होगा क्या? लेकिन आज ये सारी चीजें एकदम 180 डिग्री चेंज हो चुकी हैं। As a administrator pm modi का जो टेन्योर रहा है इसमें आपको मेजर चार थीम दिखेंगी, नेशनलिज्म, बोल्ड मूव्स, वेलफेयर और national security. इसमें भी नेगेटिव बातें हैं, वो भी मैं आगे कवर करूंगा, लेकिन पहले ये थीम देख लेते हैं। नेशनलिज्म से रिलेटेड जितने भी सारे स्टेप हैं वो एक बिग विजन प्लान की तरह आपको दिखेंगे। यहां पर पांच या दस साल की बात नहीं होती है, ऐसे प्लान है जो पचास और सौ साल बाद भी भारत के ऊपर इंपैक्ट करते रहेंगे। जैसे कि भारत में इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्शन, सैमसंग और एप्पल के बड़े-बड़े प्लांट भारत में शुरू हो चुके हैं। सेमीकंडक्टर चिप्स पर भी काम शुरू हो चुका है। पिछले दस सालों में मोबाइल प्रोडक्शन भारत में सत्रह 100% से बढ़ा है। कोई मजाक की बात नहीं है ये। इन बिग विजन प्लान में 2070 तक नेट जीरो कार्बन एमिशन का एम्बिशियस टारगेट भी है और ऑलरेडी 2023 में भारत की रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी टोटल कैपेसिटी का 37% पे पहुंच चुकी है। 2025 में और तेजी से बढ़ेगी है। दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क और सबसे पहला सोलर पावर्ड एयरपोर्ट आज भारत में ही बना। बिग विजन के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर में भी आप चेंज देख रहे होगे, स्पेशली नेशनल हाईवे बनने की स्पीड। आजादी के बाद से जितने हाईवे बने थे वो पिछले 10 साल में डेढ़ गुने हो चुके हैं। ये बात अपने आप में बहुत मैजिकल है, थोड़ा सोच के देखना। जितने एयरपोर्ट आजादी के बाद से अब तक बने थे उतने ही अकेले पिछले 10 साल में और बन गए हैं। 10 साल पहले तक सिर्फ 20,000 किलोमीटर तक की रेलवे लाइन इलेक्ट्रीफाइड थी और अकेले 10 साल में और 20,000 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन को इलेक्ट्रीफाई किया जा चुका है और 2023 तक 100% इलेक्ट्रिफिकेशन भी कंप्लीट हो जाएगा। बाकी 2030 तक 800 वंदे भारत ट्रेन शुरू हो चुकी होंगी और आरआरटीएस प्रोजेक्ट को राजस्थान, हरियाणा और पंजाब तक भी एक्सटेंड कर दिया जाएगा, जो कि अभी दिल्ली और मेरठ के बीच में शुरू हुआ। इसके अलावा pm modi के अंडर ही यूपीआई ना सिर्फ भारत में सक्सीड हुआ है बल्कि अब तो हम ये टेक्नोलॉजी ग्लोबली एक्सपोर्ट कर रहे हैं। लॉकडाउन के टाइम पर भी दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन ड्राइव भारत में ही रन किया गया था। स्पेस की फील्ड में भी चंद्रयान 3, आदित्य एल वन लॉन्च हुए और अब गगनयान तक की तैयारी है। अब ये सारे बिग विजन प्लान्स ऐसे हैं जिस पर पॉलिटिक्स को साइड में रख के पूरे देश को एक साथ प्राउड फील होता है, क्योंकि ये चीजें ग्लोबल लेवल पर भारत को एक मेजर नेशन की तरह एस्टैब्लिश करती हैं। अब ये सारी चीजें 10 सालों में नहीं हुई हैं, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो यूपीए 1 और यूपीए 2 के टाइम भी शुरू हुई थी, तो उनको भी नहीं भूलना चाहिए। लेकिन यूपीए गवर्नमेंट और pm modi की गवर्नमेंट में एक बड़ा डिफरेंस था। pm modi फुल मेजोरिटी से जीते थे, इनके पास कोएलिशन का प्रेशर नहीं था, इसीलिए ये अपने एडमिनिस्ट्रेशन में काफी बड़े और बोल्ड डिसीजन ले पाए, जैसे कि कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाना, सीएए को देश में इंप्लीमेंट करना और कुछ स्टेट्स में यूनिफॉर्म सिविल कोड पर ऑलरेडी बातें शुरू कर देना, जो कि उत्तराखंड में इंप्लीमेंट भी हो चुका है। न्यू education पॉलिसी लाना और एयर india का प्राइवेटाइजेशन, जो कि बहुत डेकेड से पेंडिंग रिफॉर्म थे, वो भी अब सारे कंप्लीट हो चुके हैं। आर्टिकल 370 को खत्म करना एक इतना सेंसिटिव मूव था कि इसके क्या रिपरकशन होंगे कोई इमेजिन नहीं कर सकता था, लेकिन ये इतने स्ट्रेटेजिक वे में किया गया कि आज कश्मीर के अंदर आजादी के बाद से सबसे ज्यादा पीस है। इतनी पीस है कि जी ट्वेंटी समिट की मीटिंग्स हमने यहाँ पे करवा डाली और पूरी दुनिया को एक संदेश दे दिया है। इसके अलावा modi एडमिनिस्ट्रेशन की सबसे बड़ी और सबसे साइलेंट अचीवमेंट है इनकी वेलफेयर स्कीम, जिसकी वजह से गांव-गांव के अंदर इनका वोटिंग शेयर बढ़ता जा रहा है। पीएम आवास, उज्ज्वला, Swachh Bharat, नल से जल, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर और Ayushman Bharat, ये ऐसी स्कीम्स हैं जिसका फायदा आपको शायद सिटी में बैठ के डायरेक्टली ना दिखता हो, लेकिन गांव में जाकर देखो जिसको फायदा हुआ है वो ही बता सकता है। Swachh Bharat की वजह से देश में 11 करोड़ टॉयलेट्स बने। जल जीवन मिशन की वजह से 71% गांव में आज टैप वाटर पहुंच चुका है। 2023 तक Ayushman Bharat के थ्रू 24 करोड़ लोगों को इंश्योरेंस कार्ड मिले और इन्होंने 60,000 करोड़ से ज्यादा का ट्रीटमेंट फ्री में करवाया है। एमजी नरेगा, किसान सम्मान निधि, सिलेंडर सब्सिडी अब ये डायरेक्ट अकाउंट में आती है। पहले बीच वाले लोग पैसा खा जाते थे। राजीव गांधी तो कहते थे एक रुपए भेजता हूं और 75 पैसा बीच में गायब हो जाता है, आपको सिर्फ 25 पैसा मिलता है। लेकिन अब 50 करोड़ जनधन अकाउंट खुल चुके हैं और सारी की सारी सब्सिडी डायरेक्टली बैंक में पहुंच रही है। pm modi के एडमिनिस्ट्रेशन में national security पर भी काफी जोर दिया गया है, स्पेशली सर्जिकल स्ट्राइक जैसे डिसीजन लेना और टेररिज्म के अगेंस्ट जो भारत की जो अग्रेसिव अप्रोच है इसकी वजह से पिछले 10 साल में कोई भी मेजर अटैक भारत के अंदर देखने को नहीं मिला है। national security की स्ट्रेंथनिंग हम बॉर्डर एरिया में भी देख सकते हैं। पहले जहां हम डिफेंसिव खेलते थे, अब अग्रेसिव जा रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश में हम 1500 किलोमीटर का फ्रंटियर हाईवे बना रहे हैं। नॉर्थ ईस्ट में रेलवे नेटवर्क को भी बढ़ाया जा रहा है। लद्दाख और कश्मीर को जोड़ने के लिए जोजिला टनल को बनाया गया, जो बड़ी स्ट्रेटेजिक लाइफलाइन के तौर पर सामने आई है। जम्मू कश्मीर में चेनाब रिवर के ऊपर जो हाईएस्ट रेलवे ब्रिज बन रहा है, उससे भी वहां पर ऑपरेशन करना और आसान हो जाएगा। pm modi सोशल मीडिया का भी बड़े अलग तरह से यूज कर रहे हैं।
ये पबजी वाला है क्या?
आपको INSTAGRAM पे हर दूसरा मीम pm modi के ऊपर दिख जाएगा, चाहे वो एआई डबिंग वाला हो, चाहे नॉर्मल, चाहे वो हैशटैग मेलोडी जो चल रहा था।
जैसा मैंने चाहा मुझे वैसा कोई देखा नहीं, पर जब से देखा तुझे जो हुआ नहीं वो होने लगा, दिल मेरा मुझे जगा के खुद सीने में।
pm modi खुद 70-80 साल के हो रहे हैं। ऐसा कोई इंसान आपको पता है जिसकी एज इतनी ज्यादा हो और वो यूथ के बीच में रिलेटेबल हो, मगर pm modi इसी मीम स्ट्रेटजी की वजह से यूथ के बीच में भी उतने ही रेलेवेंट। लेकिन pm modi as a administrator सारा कुछ पॉजिटिव नहीं कर रहे हैं, यहां पर भी बड़े-बड़े नेगेटिव पॉइंट हैं और वो भी एक-एक करके मैं बताता हूं। 2019 के बाद में ऐसा देखा गया कि बीजेपी की जो पॉलिटिक्स है वो काफी हद तक हिंदुत्व, रिलीजन बेस्ड और अपीजमेंट पे डिपेंड हो गई है और लोग भी इससे इफेक्ट हुए हैं, क्योंकि मीडिया से लेकर सड़कों तक सिर्फ रिलीजन और मंदिर मस्जिद पर ही डिबेट देखने को मिलती है। चलो मीडिया का तो मान लिया कि सरकार कंट्रोल कर सकती है, लेकिन यूथ भी अनएम्प्लॉयड और इन्फ्लेशन की बातों को छोड़कर रिलीजन, हिंदू राष्ट्र, अखंड भारत, इन्हीं सारी चीजों पर डिबेट करते हुए नजर आता है। और कहीं ना कहीं ये इंपैक्ट बीजेपी की इस स्ट्रेटजी का नतीजा है जिसमें लोगों का ध्यान जरूरी चीजों से हटाकर अपने फेवर वाले प्रोपेगेंडा टॉपिक पर इन्होंने शिफ्ट कर दिया है। अब लोग बीजेपी के उन सारे वादों को भूल गए जो 2014 से 19 के बीच में इलेक्शन में इन्होंने किए थे और उन सारे प्रोजेक्ट्स को भी भूल गए जिनको 2022 में पूरा हो जाना था, लेकिन अभी तक उनका कुछ पता तक नहीं चला है। Make in India, clean Ganga, smart city, ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट इस लिस्ट में आते हैं जिनको सारे लोग ऑलमोस्ट अब डिस्कस करना बंद कर चुके हैं। एक चीज नोटिस करना, बीजेपी जब 2014 में पावर में आई थी तो उन्होंने खूब डेवलपमेंट पे बात करी थी, अच्छे दिन की बातें करी थी, लेकिन जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ा है लगातार बीजेपी की तरफ से डेवलपमेंट बातें कम और रिलीजन वाली बातें ज्यादा सुनने को मिलती हैं। काम हो रहा है, मैंने अभी आपको कितनी सारी बातें बताई, लेकिन बहुत से ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिनको जानबूझकर धीरे-धीरे इग्नोर किया गया है। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल है 2015 में लॉन्च हुए स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट, जिसमें 2022 तक देश में 100 स्मार्ट सिटी बन जाने चाहिए थे। अब कागज में देखो तो 74% प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन ग्राउंड रियलिटी पे देखो तो एक ऐसा स्मार्ट सिटी नहीं है जो दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर जैसे लेवल पर पॉपुलर हुआ हो या फिर ग्राउंड पर वहां पर इतना काम हुआ हो कि उसे ढंग से स्मार्ट सिटी बोला जा सके। 2015 के बाद से make in India, skill India, startup India ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम लॉन्च होते चले गए, लेकिन इन सबका कोई इंपैक्ट ग्राउंड पर देखने को नहीं मिलता है। स्किल्स की कमी की वजह से देश में 50% इंडियन ग्रेजुएट्स आज भी अनएम्प्लॉयबल हैं और इनोवेशन की इतनी कमी है कि 90% स्टार्टअप तो चलने से पहले ही फेल हो जा रहे हैं। और यही वो चीजें हैं जो इंप्रूव होनी चाहिए, लेकिन वो हो ही नहीं रही है। 2014 के इलेक्शन के टाइम पर सबसे ज्यादा चर्चे थे ब्लैक मनी के। खुद pm modi अपनी रैली में कहते थे कि इतना सारा पैसा बाहर है कि अगर वापस आ गया तो सबको 15-15 लाख रुपए तो यूं ही मिल जाएंगे।
जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना,
इतने भी हम रुपये ले आए ना, तो भी हिंदुस्तान के एक एक गरीब आदमी को मुफ्त में 15-20 लाख रुपए यूं ही मिल जाए।
लेकिन pm modi के पावर में आने के बाद से स्विस बैंक में जमा इंडियंस का जो पैसा है वो आया नहीं है और ज्यादा वहां बढ़ता चला जा रहा है। मेहुल चौकसी, नीरव मोदी, विजय माल्या जैसे लोग बैंक के पैसे लेकर बाहर चले गए और आराम की जिंदगी काट रहे हैं। 2022 में एक बयान देते हुए गवर्नमेंट ने कहा था कि इन तीनों से 18,000 करोड़ रुपए हमने रिकवर कर लिए हैं, लेकिन इन्होंने एक्चुअल में जितना पैसा हमारा नुकसान करा है वो पूरा पैसा का बहुत छोटा सा हिस्सा हम रिकवर कर पाए। ब्लैक मनी को लेकर एक और बड़ा डिसीजन 2016 में लिया गया था, डीमोनेटाइजेशन। लेकिन इस फैसले से भी ब्लैक मनी पर कोई इंपैक्ट नहीं आया। 99% पैसा तो बैंक्स में वापस आ गया। डीमोनेटाइजेशन के अलावा pm modi का जो जीएसटी इंप्लीमेंटेशन का डिसीजन है वो भी बड़ा कंट्रोवर्शियल है। कोई भी छोटे बड़े बिजनेसमैन से पूछ लो, जीएसटी के कंप्लायंस को फॉलो करने में इतना कंफ्यूजन है कि किसी को आज तक पता नहीं है। खुद सीए कंफ्यूज हो जाते हैं कि कितना टैक्स लगाना है कितना नहीं लगाना है। फार्म लॉज भी pm modi के फेल्ड एग्जीक्यूशन में ही गिनता हूं मैं। इनका एक बोल्ड स्टेप की तरह ये लेकर तो आए थे, लेकिन पॉलिटिकल रीजन की वजह से वापस ले लिए। अगर आप यूनिफॉर्म सिविल कोड भी देखो, नेशनल लेवल पर इंप्लीमेंटेशन तो छोड़ो, बातचीत भी उस लेवल पर नहीं हो रही है। सीएए को भी इंप्लीमेंट करने में 5 साल लग गए थे। अरे भैया, फुल मेजोरिटी की सरकार है, अगर लोगों के बीच में सीएए को लेकर आज भी मिसकंसेप्शन है तो ये आपकी तो गलती है। इसके अलावा रेसलर प्रोटेस्ट हुआ तो उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। ब्रजभूषण सिंह पर जो कार्रवाई हुई उसमें इतना टाइम लग गया। असम के चीफ मिनिस्टर जब कांग्रेस में थे तो बीजेपी इनको करप्ट कहती थी, अब इधर आ गए तो अब करप्शन फ्री हो गए। प्रफुल्ल पटेल महाराष्ट्र के अंदर पहले करप्ट थे, अब इधर आ गए तो बहुत अच्छे हो गए। कई सारे स्टेट में पब्लिक मैंडेट के अगेंस्ट जाकर जोड़ तोड़ करके अपनी सरकार बना ली। हो सकता है आप कहें pm modi डायरेक्टली इसके लिए जिम्मेदार नहीं है, लेकिन भैया ऐसा तो नहीं है कि वो इन सब बातों से अनजान है, उन्हीं के सामने ये सारी चीजें हो रही हैं, तो इसके लिए उन्हें भी क्रिटिसाइज करना उतना ही जरूरी है। तो ये था हमारा pm modi की पब्लिक इमेज, लीडरशिप और एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर एक पूरा डिटेल्ड वीडियो। हमने सारे मेजर फैक्टर को इंक्लूड करने की कोशिश करी। बाकी आप कमेंट में बताइए कि अगर कुछ छूट गया है, आपका क्या सोचना है इस वीडियो के ऊपर। और मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।